नमस्कार, मार्केट टाइम टीवी में आप सभी का स्वागत है। इस समय हम मौजूद है अलवर की कृषि उपज मंडी में, जहां आज हम मंडी के अंदर सरसों के भाव को लेकर व्यापारी महेंद्र गुप्ता जी से हम बात करेंगे कि किस तरह मंडी के अंदर सरसों आ रही है और क्या भाव है। सर, मार्केट टाइम टीवी में आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
किस तरह मंडी में सरसों आ रही है, क्या भाव है?
देखो, पिछले दो दिन से मंडी में सरसों की आमद कुछ घटी है। किसा, हमारे किसान गेहूं की कटाई और जौ की कटाई में लग गए, तो इसलिए आमद घटी है, लेकिन भाव सौ से डेढ़ सौ रुपये पिछले दो तीन दिन में बढ़े।
टोटल जो उत्पादन है सरसों का देश के अंदर, कितना उत्पादन आप मानते हैं?
देखो, जो हमारी सेमिनार हुई थी उसमें लगभग एक सौ तीस लाख टन सरसों को पैदावार बताई है, लेकिन मौके पे देखकर ऐसा नहीं लगता कि एक सौ तीस लाख टन सरसों वाकई में है। हमें लगता है एक सौ दस से पंद्रह लाख टन सरसों है। किसान जो उनका आकलन था, किसान पंद्रह मन चौदह मन बीघे की झड़त होनी चाहिए, लेकिन जो एक्चुअल की झड़त आ रही है वो ग्यारह से बारह मन बीघे की आ रही
तो अभी मंडी के अंदर अगर MSP की बात की जाए तो क्या कहना चाहेंगे MSP को लेकर, सरसों की MSP?
है। MSP और मंडी के भाव में कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं है। एमएस मंडी में बावन सौ तिरपन सौ रुपये बीस सरसों में बिक रही हैं, और जो हल्की क्वालिटी है वो एक अलग बात है। बाकी MSP छप्पन सौ रुपये है, तो बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है। बाकी सरकार MSP के बजाय किसान MSP तोलने के लिए बड़ी झंझट मोल लेता है, रजिस्ट्रेशन कराओ, फिर वहाँ लेके जाओ, तोलो, कब पेमेंट आएगा। इसलिए किसानों को रुझान अभी मंडी की तरफ है, बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं होने की वजह से डिफरेंस नहीं है।
अभी मंडी के अंदर जब किसान सरसों लेकर आता है तो मंडी में ही व्यापारी के पास में क्यों बेचता है? क्योंकि सरकारी खरीद में भी जा सकता है,
नहीं, जाने को तो कहीं भी जा सकता है, इसमें कोई किसी पे रोक थोड़ी है।
लेकिन व्यापारी के पास में जो बेचता,
भाई दरअसल क्या है, किसान हर आदमी की जरूरत होती है, एक हर आदमी की रिक्वायरमेंट होती है, भाई उसको कैश की फ्लो की जरूरत है, तो वो वहाँ जाएगा, रजिस्ट्रेशन कराएगा, फिर उसके दस दिन बाद उसका नंबर आएगा, फिर पाँच सात दिन बाद उसका पेमेंट आएगा। इस प्रक्रिया में बीस दिन लग जाएंगे और उसको पैसे की जरूरत है, तो इसलिए मंडी आता है वो। एक बड़ा रीजन तो यही है मंडी आने का।
अभी आप व्यापारी के साथ साथ तेल मिलर भी है, तो अभी सरसों की जो गुणवत्ता की बात की जाए तो किस तरह की सरसों की गुणवत्ता है, किस तरह की सरसों आ रही है?
नहीं, सरसों की गुणवत्ता, सरसों की क्वालिटी के बारे में इस साल कोई क्लेम नहीं।
क्योंकि पिछले काफ़ी दिनों से बरसात नहीं हुई और मेन बरसात ही सरसों के इसमें नुकसान करती है। और इस बार क्वालिटी में कहीं कोई क्लेम नहीं है, सरसों की क्वालिटी में कहीं कोई क्लेम नहीं है, ना तेलों में क्लेम है ना सरसों की क्वालिटी में।
अभी विदेशी तेलों की बात की जाए तो विदेशी तेलों के जो भाव है वो ज़्यादा है और यहाँ के जो तेल के जो भाव है कम है, क्योंकि अभी एक जो बहुत बड़े उद्योगपति है, मिलर भी है, उन्होंने प्रधानमंत्री को एक पत्र लिखा है कि भाई आज तेल मिलर जो है वो अपनी तेल मिलों को बंद करने के कगार पे है, तो क्या मानते हैं इसको आप?
बाबूलाल जी डाटा ने पत्र लिखा था। दरअसल सरकार की नीतियाँ बड़ी, अब इसको कुछ ही भाषा में आप इंगित कर सकते हैं, लेकिन सरकार जब तक इंपोर्ट ड्यूटी नहीं बढ़ाएगी, हमारे स्वदेशी तेलों को का को उठाने की प्रक्रिया नहीं करेगी, तब तक ये हालत पैदा हो रहे हैं। आज सरकार स्वदेशी तेलों को एक तरफ कह दी किसानों की आय दुगनी करो, एक तरफ हमारे विदेशी तेल इंपोर्ट करती है, जबकि हमारे यहाँ सरसों के उत्पादन को बढ़ावा दे, सरसों के तेल को बढ़ावा दे और ड्यूटी बढ़ाए तो हमारे तेल मिले, प्रोडक्शन लाइन बहुत अच्छी चलेंगी, हमारे किसान खुशहाल होंगे, हमारे व्यापारी खुशहाल होंगे। और जब किसान खुशहाल होगा, मिलर खुशहाल होगा, तो मार्केट खुशहाल होंगे। तो जैसे ही किसानों के हाथ में पैसे आएगा, ये एक बड़ा वो है सिस्टम, जब किसानों के हाथ में पैसे आते हैं तो चारों तरफ खुशहाली आती है, और जितना ज़्यादा आएगा वो उतना ज़्यादा खर्च करेगा, <coughs> ज़्यादा खर्च करेगा तो पूरा मार्केट उससे चालू होता है।
तो अभी जो तेल है वो किस तरह से सरसों से तैयार होता है और कहाँ कहाँ जा रहा है?
देखो, तेल तो थ्रू आउट इंडिया ही खाया जाता है सरसों का मस्टर्ड oil तो, और मस्टर्ड oil सेहत के लिए भी बहुत ही अच्छा है। हर आदमी को खाना ही सरसों का तेल चाहिए, बजाय रिफाइंड के तो सरसों का तेल ही खाना चाहिए, स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा है। वैसे मोस्टली खपत पश्चिम बंगाल, बिहार, उड़ीसा, राजस्थान भी काफ़ी हद तक, हरियाणा, ये काफ़ी हद तक हमारे तेल खपत के क्षेत्र हैं।
अभी सरसों जब आ रही है लगातार, तो यहाँ की जो मिल है वो लोकल मिल है या बाहर की मिलों में भी सरसों जा रही
नहीं, हमारे यहाँ लोकल में सारी, यहाँ का प्रोडक्शन जितना यहाँ आता है, जो सरसों मार्केट में आती है, वो सब यहाँ के लोकल प्रोडक्शन है हमारा। हमारे यहाँ प्रोडक्शन ज़्यादा है और आमद कम है।
है? क्या कारण मानते हैं कि आमद कम क्यों है?
आमद कम का कारण एक तो छोटे आसपास छोटी छोटी मंडियाँ खुल गई हैं, वो एक बहुत बड़ा कारण है। दूसरे क्या, छोटे छोटे प्लांट हर कस्बों में लग गए हैं। पहले हब था अलवर, खैरथल, भरतपुर, नदबई, ये हब थे मस्टर्ड oil के। लेकिन अब क्या है, बानसूर, बहरोड, बड़दामेव, रामगढ़, हर क्षेत्र में प्लांट लग गए।
तो प्लांट जहाँ लगेंगे तो वहाँ कंजम्पशन तो बढ़ेगा ही ऑलरेडी, तो जो मेन हब है वहाँ कम पड़ेगी आमद, ये फर्क और कोई विशेष फर्क
तो अभी कोई मॉइस्चर भी आ रहा है या मॉइस्चर खत्म हो चुका है?
नहीं। मॉइस्चर खत्म हो चुका, आप सरसों का मॉइस्चर लगभग लगभग खत्म हो चुका है।
अच्छा,
और तेल
अभी कितना सीजन हो रहा है?
सीजन तो अभी पंद्रह मई तक चलेगा अभी तो। हाँ, अभी लाइन चल गई है, जैसे अभी तक तो चल रही थी रामगढ़, बड़ौदा में, तुम्हारे मालाखेड़ा, अब हमारी बहरोड लाइन, बहरोड, बानसूर, टपुकड़ा, तिजारा, ये लाइन चल गई है, अब चालू है काम तो।
तो अभी जो सरसों आ रही है और उसको लेकर कहते हैं कि भाई एक जो मार्केट होना चाहिए सरसों का, क्योंकि दो महीने का आपका मंडी के अंदर कारोबार होता है सरसों का, लेकिन अब नई फसलें भी आगे चालू हो चुकी है, गेहूं भी आ गया, जौ भी आ गई, चना भी आ रहा है, लेकिन अब ये जो सरसों है इसके जो भाव है उसको लेकर कुछ उतार चढ़ाव जो स्थिति बनी हुई है, क्या कहना चाहेंगे?
हम्म, हम्म, देखो देखो एक्चुअली क्या है, ये सब ए, सरकार के ऊपर नियमित होगी। पहले हमारे जो मार्केट था वो एन सी डी एक्स चलाता था, सट्टा बाजार चलाते थे, जो बड़े लोग बैठे होते थे वो बाजार को घुमाते थे, कहाँ से कहाँ घुमाना है। आज की तारीख में जो है सरकार मार्केट चलाती है, सरकार चाहती है कि बाजार तेज हो तो वो उसी के अनुरूप काम करेगी, सरकार चाहती है बाजार डाउन हो तो उसी। आपने पिछले दफा देखा होगा गेहूं सत्ताईस सौ बिके थे, सरकार ने एक दिन बैन लगाया सब पे और गेहूं दूसरे दिन तेईस सौ हो गए। तो सरकार के हाथ में सारा सिस्टम आ गया, और जहां सरकार के हाथ में आ जाता है फिर सरकार से किसी से आप द्वेषता नहीं कर सकते, सरकार को सरकार के तरीके से चलाना पड़ता है।
हमारे साथ में महेंद्र गुप्ता जी जो व्यापारी हैं वो मौजूद थे। उन्होंने हमको सरसों के बारे में पूर्ण रूप से जानकारी दी। उन्होंने बताया कि इस टाइम जो विदेशी तेल है उनके जो भाव है वो अच्छे हैं, लेकिन यहाँ के जो यहाँ सरसों का जो तेल तैयार होता है लेकिन उसके भाव उनको नहीं मिल पा रहे।